आज इस वीडियो में हम जानेंगे कि trendy V neck kurta single pleat के साथ कैसे बनाया जाता है, उसकी cutting और stitching का आसान तरीका क्या है। नमस्कार दोस्तों, RR Fashion point पे आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। चैनल पर नए हैं तो SCRIBE करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें और इसी टाइप के प्रिंट्स परचेज़ करने के लिए स्क्रीन पर दिखाए गए नंबर पर हमें व्हाट्सएप करें। अब देखिए, इस फैब्रिक की जो प्रिंट है वो एक ही डायरेक्शन में है, तो जब इस टाइप का फैब्रिक होता है, इस टाइप की प्रिंट होती है, तो आप फ्रंट और बैक एक साथ कट नहीं कर सकते। पहले हमें इस तरीके से फैब्रिक को हाफ हाफ कर देना है फ्रंट और बैक के लिए। अब हम एक पैनल को इस तरीके से फोल्ड करेंगे। अब देखिए, ये बैक पैनल है और ये मैं ए लाइन में बना रही हूँ, तो रेडी हिप मेजरमेंट को फोर से डिवाइड करके और उसमें five to six inch extra ले। यहाँ पर रेडी हिप मेजरमेंट थर्टी नाइन है तो मैंने सिक्सटीन इंच तक फोल्ड किया है और जो फ्रंट का पैनल है उसे हमें टू इंच एक्स्ट्रा लेना है, मतलब इसे मैंने एटीन इंच तक फोल्ड किया है। इस तरीके से जितना भी आप फोल्ड बैक में करें, फ्रंट को उससे दो इंच एक्स्ट्रा लेना है। अब देखिए, इसे अच्छे से सेट करें। जो हमने एक्स्ट्रा लिया है वो बंद वाली साइड से इस तरीके से फ़िलहाल फोल्ड कर लें। देखिए, बंद वाली साइड मैंने जो टू इंच एक्स्ट्रा लिया है उसे फोल्ड कर लिया है और जो साइड की लाइन है वो बिल्कुल बराबर रखी है। यहाँ पर मैं मार्किंग कर लेती हूँ। यहाँ तक हमें kurti की मेज़रमेंट्स लेनी है। अब देखिए, यहाँ पर जो kurti की लेंथ है वो मैं नीचे से मेज़रमेंट ले रही हूँ। यहाँ पर जो रेडी लेंथ है वो मुझे फोर्टी टू चाहिए, उसमें हम टू इंच ऐड करेंगे तो फोर्टी फोर इंच पे मैंने ये मार्किंग की है। यही हमारी शोल्डर लाइन भी होगी। अब देखिए, यहाँ पर ये स्मॉल साइज़ है तो स्मॉल साइज़ में जो शोल्डर लाइन है वो है सेवन पॉइंट ट्वेंटी फाइव इंच। अब हम हाफ इंच ड्रॉप करेंगे और उसके बाद आर्म होल लेंथ भी सेम रखेंगे सेवन पॉइंट ट्वेंटी फाइव इंच तक। यहाँ से स्केल की हेल्प से सीधी लाइन खींच लें। यहाँ से भी हम एक बार मेज़रमेंट ले लेंगे सेवन पॉइंट ट्वेंटी फाइव। अब इन दोनों मार्किंग्स को इस तरीके से मिलाएं। जो फुल चेस्ट लाइन है वो है थर्टी सेवन, जो हमें रेडी चाहिए, उसको हम फोर से डिवाइड करेंगे और उसमें हम मार्जिन का ऐड करेंगे। तो नाइन पॉइंट ट्वेंटी फाइव पे मैंने मार्किंग की है और उसके बाद मार्जिन का ऐड किया है। अब देखिए, यहाँ से हम इस तरीके से राउंड शेप दे के और आर्म होल, अब नेक की विड्थ हम थ्री इंच तक रखेंगे और जो हाफ इंच हमने ड्रॉप किया है सामने इस तरीके से शोल्डर स्लोप में मिला लें। अब शोल्डर लाइन से 14 इंच की लेंथ पर आएगी वेस्ट लाइन और 21 इंच की लेंथ पर आएगी हिप लाइन। इस तरह आप किसी भी साइज़ के लिए ये पैटर्न, ये kurti तैयार कर रहे हैं तो आपको पहले साइज़ के हिसाब से इस तरीके से ए लाइन कुर्ता कट करना है। अब इस kurti में वेस्ट लाइन है 28, उसको हम 4 से डिवाइड करेंगे तो यहाँ मैंने 7 इंच पे मार्किंग की है और उसमें भी हम मार्जिन का ऐड करेंगे। अब जो बाहर की तरफ से हमने मार्किंग की है उन दोनों को इस तरीके से मिलाएं और kurti का शेप दें। अब जो हिप मेज़रमेंट है वो है 39, उसको आप 4 से डिवाइड करेंगे, मगर ये ए लाइन कुर्ता है तो आपको थोड़ा सा लूजिंग देकर ही मार्किंग करनी है। अब देखिए 39 को हम 4 से डिवाइड करेंगे तो 9.75 आएगा, तो उसमें आप हाफ इंच एक्स्ट्रा लें और मार्किंग करें और उससे भी आप बाहर की तरफ जा सकते हैं इस तरीके से हिप लाइन से। अब देखिए वेस्ट लाइन के पॉइंट से हम नीचे तक इस तरीके से ए शेप देंगे kurti को और अब हमें इसकी कटिंग कर लेनी है। बैक और फ्रंट को हमने एक साथ कट कर लिया है। अब देखिए यहाँ ऊपर से कपड़ा थोड़ा सा एक्स्ट्रा निकला है तो उसमें से हम स्लीव्स निकालेंगे। अब देखिए ये ए लाइन kurti है तो ए लाइन kurti में हमें साइड से थोड़ी सी कटिंग निकालनी होती है, जैसे पहनने पर उसकी जो कोने हैं वो लटके नहीं। तो यहाँ पर मैंने 2 इंच तक इसको इस तरीके से कट कर लिया है। अब जो हमने फ्रंट में एक्स्ट्रा कपड़ा लिया है प्लेट के लिए, उसको कैसे सेट करना है, कैसे नेक की कटिंग करनी है वो ध्यान से देखिएगा। अब देखिए यहाँ पर मैंने मार्किंग कर ली है जो एक्स्ट्रा है। बैक को फ़िलहाल हटा दें। अब फ्रंट में ध्यान रखेंगे, देखिए जो प्लेट वाला कपड़ा है वो छोड़ दें और उसके बाद हम नेक की जो विड्थ है उसके लिए मार्किंग करेंगे। यहाँ 3 इंच मुझे रेडी चाहिए तो 3 इंच पे मैंने मार्किंग की है। अब देखिए यहाँ पर नेक पर हम 2 इंच वाइड जितना बॉर्डर लगाएंगे तो उसके लिए मैंने 2 इंच एक्स्ट्रा लिया है। नेक के लिए मार्किंग करें और उसके बाद 2 इंच एक्स्ट्रा लें। अब इसकी जो लेंथ है वो 13 इंच तक रहेगी। अब यहाँ पर सिंगल प्लेट वाला जो कपड़ा है उसको छोड़ने के बाद हमें 1 इंच पर मार्किंग करनी है। हमने 2 इंच वाइड बॉर्डर रखा है तो उसका हाफ यहाँ पर मार्क करना है। मैंने 1 इंच पे मार्किंग कर ली है। अब इन दोनों मार्किंग्स को ऊपर से लेके यहाँ वेस्ट लाइन तक हम इसे इस तरीके से मिलाएंगे। यहाँ पर ग्लास शेप आएगा।
अब इस ग्लास शेप के अंदर की तरफ हमें हाफ इंच स्टिच के लिए रखना है। तो अंदर की तरफ पूरे ग्लास शेप में सेम इस तरीके से हाफ इंच छोड़ते हुए कटिंग कर लें। अब फ्रंट आर्म होल की कटिंग के लिए इस तरीके से आर्म होल का बिल्कुल सेंटर लें। सेंटर को वन इंच अंदर की तरफ ले जाएं। अब हम देखिए इस तरीके से फ्रंट आर्म राउंड की भी कटिंग कर लेंगे। फ्रंट की पूरी कटिंग हो चुकी है। बैक का नेक हम बाद में कट करेंगे। बाकी बचे हुए कपड़े में से हम थ्री फोर्थ स्लीव्स निकालेंगे। अब हम फ्रंट का जो पैटर्न है, जो मेन पैटर्न है, वो रेडी करेंगे। इसके लिए देखिए पेस्टिंग पेपर मैंने वाइड लिया है टू इंच, जो हमने स्टार्टिंग में मेज़रमेंट लेके और मार्किंग की थी। और इसकी जो लेंथ है वो हमें करीब सिक्सटीन इंच तक लेनी है। देखिए ये टू इंच वाइड है। इसको हमें फैब्रिक के ऊपर इस तरीके से पेस्ट करना है। देखिए एक साइड हाफ इंच कपड़ा एक्स्ट्रा छोड़ा है। अब उस साइड हम एक स्टिच पहले इस तरीके से लगाएंगे। अब कपड़े को पूरा फोल्ड कर लें और जो स्टिच आपको दिख रही है उसी स्टिच के ऊपर दूसरी स्टिच लगाएं। तो इससे हमें आइडिया आएगा कि कितना कपड़ा हमें जब नेक रेडी करना है तो स्टिच में दबाना है। अब देखिए इस तरीके से हमने ये पट्टी रेडी की है। स्टिच के बाद सिर्फ हाफ इंच ही कपड़ा रखें, बाकी कपड़ा अगर है एक्स्ट्रा तो उसे कट कर लें। इस तरीके से दो पट्टियां हमें रेडी करनी है फ्रंट नेक के लिए। यहाँ पर मैंने फोल्ड करके एक बार क्रीज भी बना दी है, तो हमें आसानी रहेगी स्टिच लगाने में। अब हम फ्रंट पैनल लेंगे। फ्रंट पैनल में हमें पहले यहाँ पर प्लेट को रेडी करना है। हमें कितनी वाइड प्लेट बनानी है, देखिए यहाँ से हमें वन इंच लेना है। वन इंच के बाद कपड़े को पूरा इस तरीके से फोल्ड कर लें। अब इस प्लेट के ऊपर हम स्टिच लगाकर और इसे एक बार फिक्स कर लेंगे। अब देखिए ये वन इंच है, मगर नीचे स्टिच लगेगी तो यहाँ पर जो ये गैप है वो टू इंच का होगा और जो टू इंच की हमने वाइड पट्टी ली है। अब यहाँ पर पहले एक बार स्टिच लगाकर और ये प्लेट फिक्स कर लें। अब उसके बाद हम इन पट्टियों को फिक्स करके और नेक को रेडी करेंगे। देखिए एक बार इसे अच्छे से आप आयरन कर लें और आयरन करने के बाद देखिए इस प्लेट के साथ हमें फ्रंट की जो फिटिंग है वो अच्छे से कैसे देनी है। देखिए अंदर की तरफ से इस तरीके से इस प्लेट को एक बड़ी सिलाई लगा दें।
और जो क्रीज बनी हुई है उससे थोड़ा सा अंदर की तरफ लें। अब यहाँ पर आप करीब सात से आठ इंच लंबी स्टिच लगा दें। तो इस तरीके से जो हिप लाइन तक है वो kurti की जो फिटिंग है वो बहुत ही अच्छी आएगी, क्योंकि फ्रंट में जब प्लेट्स होती हैं तो वो खुल जाती है और जो लुक होता है वो अच्छा नहीं आता। तो इस तरीके से प्लेट भी अच्छे से दिखेगी और जो फिटिंग है वो भी अच्छे से आएगी। अब देखिए ये जो हमने बॉर्डर रेडी किया है इसकी लेंथ एक बार इस तरीके से मेज़र कर लें। यहाँ से थोड़ा सा एक्स्ट्रा रखें और अगर बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा है तो उसे कट कर लें। दोनों बॉर्डर की जो लेंथ है वो हम बिल्कुल बराबर रखेंगे। अब इनको लगाना कैसे है, देखिए ये फ्रंट पैनल को मैंने सीधा, अब इस बॉर्डर को हम इस तरीके से उल्टा यहाँ पर रखेंगे और हमने हाफ इंच पूरे में स्टिच का छोड़ा है तो पूरा हाफ इंच हमें स्टिच में दबा देना है। अब देखिए नेक को और इस बॉर्डर को अच्छे से सेट करें और हाफ इंच में स्टिच लगाते जाएं। देखिए यहाँ पर ग्लास शेप का जो पॉइंट है वहाँ तक हमें स्टिच लगानी है। यहाँ पर डबल स्टिच करके मशीन को रोकें। अब हम सामने वाली बॉर्डर लेंगे। अब यहाँ सामने वाली साइड भी हम सेम इसी तरीके से ही स्टिच लगाएंगे। यहाँ भी पूरा हाफ इंच जितना कपड़ा हमें अंदर लेना है। अब देखिए यहाँ दोनों साइड जो कॉर्नर बने हैं वहाँ पर हमें इस तरीके से कट लगा देना है। कट लगाने के बाद अब हम इस फ्रंट पैनल को उल्टा घुमाएंगे। अब इन दोनों पट्टियों को भी पीछे की तरफ लें। देखिए जैसे मैंने दिखा है इस तरीके से इसे वी नेक को बिल्कुल प्रॉपर बिठाते हुए हमें इन पट्टियों को सेट करना है। देखिए नेक, शोल्डर वाला हिस्सा और आर्म होल लेंथ वो सभी प्रॉपर बैठने चाहिए, कहीं पे भी क्रीज नहीं आना चाहिए। देखिए अच्छे से बिठा के और एक बार इसे आयरन कर लें। अब हम यहाँ इसे स्टिच लगाकर और बंद कर लेंगे। आयरन मैंने कर लिया है। अब देखिए इस तरीके से दोनों पट्टियों और kurti वाला जो कपड़ा है उसे एक साथ पकड़ें और यहाँ पर स्टिच लगा दें। यहाँ पर हमें डबल स्टिच लगानी है। देखिए बीच वाला हिस्सा है वो खुला हुआ है तो यहाँ पर हम स्टिच लगाएंगे। अब देखिए फ्रंट का जो v neck है वो भी रेडी हो चुका है। फ्रंट में जो सिंगल प्लेट है वो भी रेडी हो चुकी है।
अब वी नेक की जो ये लाइन है, यहाँ पर हम हुक एंड आई लगाएंगे। आप यहाँ पर स्टिच भी लगा सकते हैं। अब देखिए इस तरीके से फ्रंट के नेक को फोल्ड करके और यहाँ शोल्डर लाइन से एकदम स्ट्रेट लाइन बना लें और जो एक्स्ट्रा है उसे कट करें। देखिए शोल्डर स्लोप से लाइन थोड़ी तिरछी होती है, मगर यहाँ पर हमें लाइन को बिल्कुल सीधा रखना है क्योंकि ये डीप वी नेक है। तो फ्रंट की शोल्डर लाइन को बिल्कुल आप सीधा रखेंगे तो नेक की फिटिंग भी अच्छी आएगी। अब देखिए यहाँ पर नेक थोड़ा डीप रहेगा, अगर आपको डीप नेक नहीं चाहिए तो बीच वाला जो हिस्सा है वो वहाँ पर पैच लगाकर कवर कर लें। और देखिए ये, अ, डीप नेक है फ्रंट में, तो आप साइड से जो फिटिंग है वो थोड़ी सी ज़्यादा लें, वो मैं आगे आपके साथ शेयर करूँगी। अब देखिए बैक पैनल को इस तरीके से नीचे सेट करें। अब देखिए जो शोल्डर लाइन है, रेडी शोल्डर लाइन, वो बिल्कुल बराबर रखें और उसमें हाफ इंच कम करते हुए इस तरीके से बैक का जो नेक है वो कट करें। बैक का जो नेक है उसकी लेंथ मैंने टू इंच तक रखी है। अब हम इस बैक नेक की कटिंग कर लेंगे। अब नेक के लिए हम सेम साइज़ की पट्टी निकालेंगे। तो देखिए एक्स्ट्रा जो कपड़ा है उसे फोल्ड करके इस तरीके से नेक के नीचे रखें, सेम साइज़ का राउंड नेक कट करें। अब इस नेक को बाहर की तरफ से टू इंच जितना वाइड रख के और इस तरीके से कट कर लें। ये सेम साइज़ का नेक हमने कट कर लिया है। अब देखिए बैक नेक को सीधा रखें और सीधे साइड में यहाँ पर ये पट्टी लगाकर और अंदर की तरफ से स्टिच लगाकर और इस बैक नेक को रेडी करें। फ्रंट और बैक का नेक दोनों रेडी है। अब दोनों को हमें शोल्डर लाइन से जोड़ना है। देखिए इस तरीके से बिल्कुल प्रॉपर शोल्डर लाइन को मिलाते हुए हमें यहाँ पर स्टिच लगानी है। बैक नेक की जो पट्टी है उसको पूरा हमें आगे की तरफ इस तरीके से लेना है और यहाँ पर डबल स्टिच लगानी है। देखिए शोल्डर लाइन हमने जोड़ दिया है। शोल्डर लाइन जोड़ने के बाद अब हमें यहाँ पर स्लीव्स लगानी है। स्लीव्स मैंने थ्री फोर्थ कट की है और स्लीव्स की कटिंग भी पहले मैंने शेयर की हुई है। स्लीव्स पर मैंने सिंपल ये कॉटन लेस लगाई है। स्लीव्स लगाने के बाद अब हमें फिटिंग कैसे देनी है, देखिए यहाँ पर ये डीप नेक है, फ्रंट में डीप नेक है तो साइड की फिटिंग से जो भी आपका साइज़ है उससे आपको पॉइंट ट्वेंटी फाइव जितना कम कर देना है। अब देखिए वो कैसे मार्किंग करनी है। अब देखिए यहाँ पर मैंने साइज़ के हिसाब से मार्किंग कर ली है। यहाँ पर फुल बस्ट जो रेडी मुझे चाहिए वो थर्टी सेवन है, तो उसके हिसाब से नाइन पॉइंट ट्वेंटी फाइव पे मार्किंग होगी, तो उसमें हम पॉइंट ट्वेंटी फाइव कम करेंगे तो जो फुल बस्ट लाइन है वहाँ पर हमें नाइन इंच पे स्टिच लगानी है। वेस्ट लाइन पर सेम साइज़ आएगी और आगे की तरफ हम इस तरीके से ए शेप में इसे बंद कर लेंगे। दोनों तरफ से साइड बंद करने के बाद नीचे से मैंने आठ इंच की साइड स्लिट रखी है। साइड स्लिट बनाने के बाद नीचे से दामन को भी फोल्ड कर लें और इस v neck स्टाइलिश kurti को कंप्लीट करें। ये कुर्ता डिज़ाइन आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। पसंद आए हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you for watching this video.